गुमज बना हुआ है, उस गुमज के बीच में परमात्मा का शिंगासन है, सफेद गुमज है, सफेद यह बना हुआ है, पूरा गोलाकार का एक सट्रेक्शर है। सफेद ही सिंगासन है, सफेद ही प्रमात्मा के वस्तर हैं, और सफेद ही उनके श्रीर से रोच निकल रही है, बहुत सुन्दर है, शिर्फर मुकट है, उपर एक छटर, जैसे ये छटरी आपको नजराती है, ऐसा बहुत बड़ा छटर वगवान के शिर्फर विराजमान है, एक रॉमकूप के रोसनी एक बाल का चिद्र होता है इसको रॉमकूप कहते हैं इस रॉमकूप की इतनी रोसनी है परमात्मा के स्रीर की क्रोड सुरिय में लाजे क्रोड चंदरमा तो भी एक रॉमकूप की रोसनी अधिक रहे है और नीचे से दूसरे रूप में परमात्मा व उनके निकट पहुंचे जब गुमज में परवेश किया वहां एक रखा हुआ चवर था चवर जैसे सफेद सफेद बालों का ऐसे होता है वो चवर उठा करके जिंदा महात्मा वाले रूप में परवेश्वर अपने ही दूसरे इस रूप पर डबल रोल कर रहे हैं चवर करने लगे जैसे एक सेवर करता है दास करता है भागत करता है तो गरीब दास जी ने सोचा कि वही बगवान तो ये है वो परम सक्ती जो तकत पर बैठा है जो सिंगासन पर विराजमान है और ये बाबा जी इसका कोई नोकर चाकर होगा उसी समय क्या हुआ कि वो तेजों में स्र सिंगासन पर विराजमान था वो खड़ा हुआ और जो नीचे से जिंदा महात्मा के रूप में उपर गए थे वो सिंगासन पर बैठी है वो रूप है और वो तेजों में स्रीद वाला शरूप अपने उस दूसरे रूप यानि जिंदा वाले स्रीद पर के सिर पर चवर करन लगा ऐसे अब गरिबदास्ती वालक सोच रहे हैं वह एक कमाल का बाबाजी है ये तो बगवान भी इसके उपर सिवा कर रहा है इतने में क्या हुआ कि वो तेजों में स्रीर उस जिंदा वाले स्रीर में समागे अकेले जिंदा वाला स्रीर ही सरूप ही उस अनंत कोटी बिर अंगासन पर विराजमान रह गया और चमर अपने आप घूम रहा है गोड़ पावर से इस्वरिय सक्ती से अब गरीब दास जी सोच रहे हैं ओ हो रहे ये तो बाबा जी को नहीं बगवान नहीं थे भाई तब जिन्दा वाले सुरूप के चर्णों में डंडवत परनाम किया और कहा प्रमात्मा मैं पहचान नहीं सके आपको मुझे माफ करना मालिक फिर गरीब दास जी को नीचे देखने को कहा कि नीचे देखो तुमारे लोग को उस लोग की तुलनाम है यहां परत्वी लोग, स्वर्ग लोग, ब्रम लोग यह बहुत ही गटिया लोग नजराते हैं ऐसा समझो जैसे एक अच्छे महल जिसमें अच्छी चिप्स बगएरा लगी हो, संगे मरमर लगा हो और बहुत बड़ा हो, उसकी तुलना में पस्वों का कच्चा सथान हो, जिसमें पसु रोके जाते हैं ऐसा सथान ये लोग है परत्वी लोग और ये सारे लोग ऐसे नजराते हैं वहां से, उसकी सुंदरता, उसकी पवितरता की तुलना में तो पुन्यात्मों ग्रीबदास क्योंकि वहां जाने के बाद यहां का अज्ञान अंधकार पूरन रूप से नष्ट हो जाता है तो ग्रीबदास ने कहा पर वहां सब जूठे नाते रिष्टे हैं अब मुझे वहां ना बेज़ो पर्मात्मा क्योंकि वहां जाने के बाद पर्मात्मा ने जो उनको श्रिष्टी रचना का ग्यान दिया था वहां से सब और अन्सों ने जो और भगत वहां रह रहे हैं उन सब ने बताया कि ये परमातमा है गरीबदास ये पूरन ब्रम है और यही बगवान कासी में जुलाहा की भूमी का करकाए थे परमेश्वर ने भी स्विम बताया था कबीर जी ने अपनी सारी कहानी सुनाई थी गरीबदास ये को कि मैं 120 वरस बनारस में एक लीला करके आया था वो सारी कहानी से प्रीचित कर दिया और ये क्या होता है कि जैसे आप जी जो भी यहां देख रहे हो कर रहे हो इसकी एक आटोमेटिकली फिलम बन रही है और वो फिलम आप जी के अंत्यकरण में डिपोजिट हो जाती है और एक फिलम उपर भगवान के पास उनके केम्पूर्टर में फीड हो जाती है तो उसमें पीछे जो भी इथार्थ गटनाए गटी है उनका एज इज इज फिलम होती है मूवी होती है तो ग्रीबदास जी के अंत्यकरण में प्रमात्मा कभीर जी ने अपनी वो जो लिला वो की थी बनारस में और पहले भी जब आते रहे कभी किसी योगों में तो वो सारा उसके अंत्यकरण में फीड कर दिया और ग्रीबदास जी का ग्यान योग खोल दिया और उसके बाद ग्रीबदास जी को सब पता चला कि यता संखों जनम होगे हमने भटक जाने और केवल यही सिथान है जहा हम सुख प्राप्त कर सकते हैं उस काल के लोग में तो परमेश्वर ने कहा बेटा जो तुम्हारे उपर रिन है उस रिन से तुमने मुक्त होना पड़ाएगा ऐसे नहीं रख सकते हैं तुम्हों सब को ले आओं या मेरे बच्चे हैं वाद दुखी हो रहे हैं मेरी आत्मा भी तंक पाती है मेरा और इस काल का एक प्रोमिस हो अग्यान दो अपने ग्यान आपके ग्यान से जो आपको भगवान मान कर आपके नुसार साथ ना करे उसको आप ले जाना और जो हमारे अग्यान के आदार से हमें ही भगवान मान कर पूज़ता रहेगा उसको मत ले जाना इसलिए ग्रीबदास जी आप वापस जाओ और मेरे इस कारियम सहयोग दो आप जाके इस ग्यान का जो आपने आखों देखा है प्रमात्मा की महिमा प्रमात्मा का सरूप उनकी लीला आप वहां जाकर गुनगान करो प्यारी आत्माओं को बताओ अब ये कबीर प्रमेश्वर जी उपर अपने उस आत्मा को समझा रहे हैं उपर के नजारे दिखा रहे हैं दरिश्य दिखा रहे हैं पीछे से क्या हुआ कि जो पाली थे अन्य गवाले थे उन्होंने गंटे दो तिर गंटे के बाद देखा कि भी वो लड़की का लड़का क्योंकि गरिबदास जी का जनम अपने नाना के घर हुआ था और वहीं उनके पिता जी घर जमाई रह रहे थे यानि वहां के ही वो वसंदे हो गए थे फिर भी वहां के लोग उनको लड़की का लड़का बोलते थे बहांजा बोलते थे कोई जोता बोलते थे तो बड़े बड़े पालियों ने कहा रहा है वो लड़का कहा है दो बहांजा कहा है वो गरिबदास कहा है उसने लाओ बला को बाबाजी कहा गया उनने देखा कि बाबाजी है नहीं गरिबदास बैठा है अब गृबदास जी सतुल स्रीर यही रह गया था आसन पर जैसे आलती पलती पार कर बैठते हैं सुख आसन पर ऐसे बैठे बातें कर रहे थे वो एजिटीज रह गया बैठा बैठा जैसे मूरती रखी होती है और आतमा उपर जा चुकी थी तो वहां से वो कुन उन में से गवाले पाली आये तो कहा कि आजा तेरी पारी आगी तू अपनी गाएं गहर अब वो गरीबदास जी बैठे नजर आ रहे हैं लेकिन वो बोल नहीं रहे और पाली और ने कट आगा कै तारे गरीबू खड़ा और आजा भाही तेरा टरना आगी तेरी पारी आगी अब बिलकुल नकट आगा उसक को पकड़ के नू कहा ए बगजी खड़ा हो अज गाएं नहीं गे रहे गा क्या इतना करते हैं वो लोडगे क्योंकि वह वो तो जड़ रखा था शतूल सरीर सेश था अब जो ही उसको देखा कि इसकी आखें खुली हैं बोल रहा नहीं तो मर गया मर्चू होगी अन्य गवा को आवाज लगाई कि भागाओ आजाओ यू बान्जा मर गया गरीब बू मर गया अब आए दोड़ के देखा सच्वों ची तो मर गया वाई दो चार पाली गाउम आए बागे जो ही माता पिता जी को क्योंकि दस बारा वरस के बाद एकलोता पूतर प्राप्त हुआ था और मर तू सुनकर उसकी माता पिता दोनों बेहों सो गए गाउं के लोगों का वहां बगदर मचगी जहां वो गव चरा रहे थे उदर तरफ भाग लिए सब इस तरी पुरुष वहां से बच्चे के सब को गाउं में लाए और जो ही उस बच्चे की अन्तिम सब्सकार की तारी क चिता पर रख दिया मर चुकी थी वहां से आत्मा नहीं थी अगने जलाने ही वाले थे तभी ग्रीवदास जी को पर में इस वर ने कहा कि जा प्यारी आत्मा तेरा सिरीर नष्ट करने जा रहे हैं गाहों वाले और जा बेटा ये अन्मोल सिरीर है अन्मोल जीवन है तू मैं तेरे साथ रोंगा तू गवराना और मैं तुझे एसा मंतर दूँगा कि तेरा रिन सिघर समाप्त हो जागा इस काल का रिन आपका सिघर समाप्त हो जागा और इस ग्यान का परचार करना तू बेटा जाए अब गरीवदास जी जो ही वापस श्रीर में प्रवेश कीये तो वो शरीर में गतीविदी होगी, हलचल सुरू होगी, उपर कुछ रशी बांध कर ले जाते हैं, सौ रास्ते में गिरना जा, उस अर्थी का उपर है, उस इस स्ट्रक्चर पह लकडी का बना गिर जायरे है, उसने अर्थी बोले है, जैसी वासा मिया, उसके उपर रसी बांद लेते हैं कहीं रस्ते में यो सवगिर ना जा और वो एज़िटिज रख देते हैं तो जो ही रखाई था इतने में परमात्मान वात्मा दुआरा प्रवेश कर दी कभीर जी ने और सारे स्रीर में कमपन होई वो बंदन अपने आप तूट गे जो उपर बंदे हुए थी और गरीब दास जी एक दम खड़े हुए खड़े होकर नीचे उतरे देखा आसपास सेकडों की संख्या में इस्तिरी पुरुष खड़े हैं चिता को देखा सब देख करके फिर एक दम उपर जो कछ भी आँखों देखा था और परमात्मा ने जो ग्यान उनके अंते करन में फीड कर दिया था वही कैसेट ओन होगी वो अमरतवानी बोलन लग गे अनन्त कोटी बिरमंड का एक रती नहीं भारे सत्गुरु पुर्स कबीर हैं कुल के सिर जनहार अलल पंक अनुराग है सुन मंडल रथीर दास गरीब उधारिया सत्गुरु मिले कबीर दर्म राय दर्बार में देई कबीर तलाक मेरे भूले चुके हंस को तुम पकडियो मत कजाको तीन लोक का राज है ये बर्मा विश्ण महेस उंचा धाम कबीर को बानी बिर विदेश ऐसे मतवाले होगे ऐसे गद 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 वानी से प्रमात्मा की आँखों देखी मही मा सुनानी सुरू कर दी अनन्त कोट बर्मंडे में बंदी छोड कहाई सो तो एक कबीरे हैं जो जननी जने नमाई नासत गुरू जननी जने उनके माने बाप है प्रिंड बर्मंड से रहित है जाना तिनो ताप है अब इस तरह की जो बानी बोलन लगे गाउवाले समद नहीं पा रहे हैं यू लड़का बोल लेके है तो उन्होंने सोचा अप पर निश्करस निकाल लाग रहे हैं